अध्याय दो। अपने दिमाग को कामयाब लोगों की तरह सोचने पर मजबूर कीजिए। कामयाब और नाकामयाब लोगों में सिर्फ सोचने का फर्क होता है। इसलिए अगर आपको कामयाब बनना है तो आपको अपने सोचने का तरीका बदलना होगा। दिमाग की कसरत दो तरह से होती है, किसी चीज को याद करना और किसी समस्या से निकलने के लिए एक अलग और नया रास्ता खोजना। दोनों ही बहुत जरूरी हैं। लेकिन कामयाब लोग कुछ अलग और कुछ नया सोचने की कोशिश करते हैं। वे किसी समस्या के हल को याद करने के बजाय खुद के हल बनाते हैं और उन्हें इस्तेमाल करते हैं। दूसरी तरफ अगर आप चीजों को याद करेंगे तो उन्हें आप समय के साथ भूल जाएंगे। चीजों को याद करना कभी-कभी बहुत जरूरी हो सकता है, लेकिन आपको इसमें अपना ज्यादा ध्यान नहीं लगाना चाहिए। जब भी आपका सामना किसी समस्या से हो, आप किसी किताब में उससे निकलने का तरीका खोजने के बजाय खुद से उसका हल निकालिए। इससे आपका दिमाग तेज होगा और आप किसी भी चुनौती का सामना करके उसका हल निकालने में माहिर बन जाएंगे। अपने सोचने की क्षमता को आप तीन तरीकों से बढ़ा सकते हैं। नए आइडियाज को हमेशा खोजते रहिए। नए काम करने के मौकों को मत गवाइए। रोज सुबह 10 मिनट इस सवाल का जवाब देने में बिताइए, आप किस तरह से खुद को अपने काम में बेहतर बना सकते हैं। इसके अलावा आप ऐसे लोगों के साथ समय बिताइए जो आपसे अलग सोचते हों या जिनके काम करने का तरीका आपसे ना।